Good morning dear student. Video को स्टार्ट करने से पहले कुछ गाइडलाइंस हैं। मोबाइल को हॉरिजॉन्टल शेप में रखें, वीडियो को 480 पिक्सल पे चलाएँ ताकि आपको नीट और क्लीन दिखे और पूरी स्क्रीन पे वीडियो आनी चाहिए, उसके लिए आप इसे साइड व्यू रखें। ओके, अब स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो आ, जैसे कि मोस्ट चैप्टर है हमारा, फिफ्थ चैप्टर है आ, आपके इलेवेंथ क्लास का, ठीक है। What is force. देखिए कुछ एग्जांपल्स मैं दिखाना चाहता हूँ। देखिए गेट ओपन करना हो, ठीक है ना, गेट ओपन करना हो आपको, या फिर आपको क्या करनी हो, बाई लिफ्टिंग करनी हो, बाईसाइकिल चलानी हो, ये कुछ एक्टिविटी हैं जो हमारे डे पर डे लाइफ में हमें देखने को मिलती हैं। अच्छा जी, ये समझ में आया आपको। फिर जैसे कि किसी ने बॉल को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट भेजना है, जैसे इसे यहाँ भेजना है तो इसे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा जिसके कारण ये यहाँ जाएगी। तो आपको पता है किक करेगा तो वहाँ चली जाएगी। तो ये सिंपल हो गया, आपकी ये लैंग्वेज है। मुझे ये फिजिक्स में कन्वर्ट करनी है, किसमें कन्वर्ट करनी है, फिजिक्स में। तो उनका नाम क्या होगा, वेरी गुड, फोर्स। तो इस एक्टिविटी से आप समझे। अब जैसे कि ये टेबल है, मान लो ए पॉइंट ये रहा और यहाँ से यहाँ लेके जानी है टेबल को, तो भाई टेबल इधर कैसे चली जाए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पुश। तो फिजिक्स में इसका नाम है क्या कुछ, ये तो पुश तो इंग्लिश का वर्ड हो गया, फिजिक्स में क्या है। तो I hope आप मेरी बात समझ रहे हैं, फिजिक्स में इसे पुश कहते हैं, ठीक है। पेन उठाना हो गया यहाँ पर, जैसे कि इसने अभी पेन उठाया था, ये बॉल को किक करना हो गया। और भी मेरे पास बहुत सी एक्टिविटी होती है, साइकिल चलाना मेरे पास, तो कैसे, मतलब फिजिक्स में क्या कहते हैं साइकिल चलाने को, मतलब कैसे चला पा रहे हैं, किस क्वांटिटी से चला पा रहे हैं। हैमर को ठोक रहे हैं किसी में, उसे इंसर्ट द कर रहे हैं हम नेल्स वगैरह को, बॉल को इधर से उधर भेज रहे हैं। तो ये सभी चीज़ें हमारे डे टू डे लाइफ में होती होती है। तो फिजिक्स हमारी डे टू डे लाइफ को ही दिखाती है। तो फिजिक्स में ये डे टू डे लाइफ वाली एक्टिविटी किस क्वांटिटी में पढ़ी जाती है, ड्रॉ को निकालना, गिटार बजाना, शतरंज की चालें चलना, तो ये कहीं ना कहीं फिजिक्स में एग्जिस्ट करती है, एग्जिस्ट करती है, तो इन्हें कहीं ना कहीं किसी किसी नाम से पढ़ाया जाता है। तो वो बच्चों क्या है, तो वो क्या है बच्चों, देखिए अकॉर्डिंग टू इंग्लिश वो है पुश और पुल, ठीक है। और according to physics this is your force. ये क्या है बच्चों, फोर्स। पानी को बैल से निकालना, ये फिजिक्स में फोर्स कहा जाता है, ठीक है। और आपकी क्वेरी होती है किस, मतलब पानी को नीचे से निकालने के लिए कितना फोर्स लगाऊं, बॉल को यहाँ से पहुँचाने के लिए यहाँ तक ही पहुँचे कितना फोर्स लगाऊं, हैमर को अगर किसी चीज़ से आ, मतलब हम यूज़ कर लें तो कितना फोर्स लगाएं। ये सभी आपके क्वेश्चंस हैं। इन्हें इंग्लिश में कहते हैं पुश और पुल, फिजिक्स में कहा गया है फोर्स। I hope clear है। जैसे पेज को इधर लाना उधर लाना, जो भी दिखाई दे रहा है आपको स्क्रीन पे वो सब कुछ। तो अब हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। तो चैप्टर का नेम है law of motion. Fifth chapter आपका आता है फोर्स फिजिक्स में। तो देखिए डेफिनेशन बनी, जैसे कि अभी आपने पढ़ा कि पुश और पुल को आपने क्या कहा है, force. So the force may be define as the agency, agency which up change to tense the change of the state of rest और यूनिफॉर्म मोशन, जो चलती हुई चीज़ों को रोक दे, रोक हुई चीज़ों को चला दे। तो यहाँ क्वेश्चन आता है what is term of force, तो आप फोर्स को लिख सकते हो, वेरी गुड। इसकी यूनिट्स भी होती है, इसकी यूनिट आपको पता है क्या है इसकी यूनिट फोर्स की, नाइन्थ क्लास में पढ़ी थी आप लोगों ने, न्यूटन। क्या है, न्यूटन। ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब इसके इफेक्ट का क्वेश्चन है कि इफेक्ट कौन कौन से है, तो ये स्पीड को बढ़ा सकता है किसी भी ऑब्जेक्ट की, ये किसी भी ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन चेंज कर सकता है, किसी भी ऑब्जेक्ट की शेप और साइज चेंज कर सकता है। जैसे ड्रॉअर था, ड्रॉअर इतना था, उसमें से वो बाहर निकल के आ गया, तो ये शेप साइज चेंज हुआ ना। हाँ, एक बॉल है उसे दबा दिया जाए तो छोटी सी बॉल बन जाएगी, ठीक है। अगर बॉल को दबा रखा तो छोड़ दे तो बड़ी सी बॉल बन जाएगी। तो ये क्या है, दिस इज शेप साइज. तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर ये याद करना है आपको, व्हाट इज़ फोर्स. तो फोर्स एक पुश एंड पुल वाली एक्टिविटी है। फिर उसके इफेक्ट्स हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड को इंक्रीज कर सकता है, डायरेक्शन को चेंज कर सकता है और शेप और साइज़ को चेंज कर सकता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आज के लिए, आ, ये वैसे सिलेबस से हट चुका है, अगर 2020 और 21 का बच्चा है, ठीक है, तो फिर भी हम एक बार पढ़ेंगे क्या होता है। एरिस्टोटल एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने पेटेंट किया पहली बार पुश और पुश पुल को, मतलब पुश और पुल को अपनी लैंग्वेज में अपने नाम पे दर्ज कराया। ये पहले साइंटिस्ट थे। तो इन्होंने क्या समझाया जब इन्हें समझ में आया, क्योंकि देखिए किसी ड्रॉ को खींचना, जैसे कि ये जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं इन्हें आप अपने हिसाब से डिफाइन कर सकते हो, जैसे कि hitting, paddling, stopping, opening, plugging, moving, तो मतलब ये आप अपने नाम से दे सकते हो, कोई बड़ी बात कोई है, ठीक है। पुशिंग का हो गया, ये पुलिंग का हो गया जी, दिखाई दे रहा है आपको। तो ये आप नेम दे सकते हो, दे नहीं सकते, बट इन सभी नेम्स को एक नेम देना फिजिक्स है। इज इट क्लियर? तो दैट इज़ योर फोर्स. तो एरिस्टोटल वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने पहली बार इन सभी एक्टिविटीज़ को अलग-अलग नाम ना देकर, अलग-अलग नाम ना देकर एक नाम दिया, क्या, फोर्स। इज इट क्लियर? मतलब इतनी सारी एक्टिविटी के अलग-अलग नाम थे, किसी का पेंडलिंग करना, किसी का स्टॉपिंग वगैरह एक्सेट्रा, उनको सभी को एक नाम दिया फोर्स। ये फिजिक्स थी। इसके अकॉर्डिंग क्या था, ये थे कि अ, इनके अकॉर्डिंग था कि एक्सटर्नल फोर्स किसी भी चीज़ को चलाने के लिए ज़रूरी पड़ता है। एक्सटर्नल फोर्स मतलब आ, मैं बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर कहने का मतलब ये था एरिस्टोटल का कि ये हॉर्स इस कार्ट को अपने पीछे खींच रहा है और ये खींचता रहेगा, मतलब अगर इसे सेम स्पीड, मतलब 20 किलोमीटर से मान लो चल रही है, तो अगर चाहते हो तुम 20 किलोमीटर से हमेशा चलती रहे तो इस हॉर्स को हमेशा ये इसे अपनी तरफ पुल करनी पड़ेगी। तो ये पुल मतलब फोर्स, और ये फोर्स का नाम क्या है, एक्सटर्नल फोर्स। आई होप मेरी बात समझेंगे आप।
ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एरोज, तो ये एरो दिखाना चाहती है हॉर्स आगे खींचना चाह रहा है, कार्ट पीछे खींचना चाह रही है। तो बट इसमें एरिस्टोटल का क्या रोल रहा? तो इसमें एरिस्टोटल का ये रोल रहा कि जो उन्होंने कहा वो बात सही थी कि हॉर्स को हमेशा खींचनी पड़ेगी कार्ट, अगर स्पीड सेम स्पीड पे चलानी है। तो ये फोर्स इस टाइम जो पुल है इसको कहेंगे हम एक्सटर्नल फोर्स। किसके ऊपर? कार्ट के ऊपर। किससे लगा? बाहरी। बाहरी कौन? हॉर्स से। एक्सटर्नल मतलब बाहर। तो आई होप आप एरिस्टोटल को समझे होंगे। तो आई होप एरिस्टोटल की ये लैंग्वेज आपको याद हो गई होगी कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को चलाना है, नेसेसरी चलाना है, तो आपको फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। इज़ इट क्लियर? कोई चीज़ ऊपर से नीचे गिर रही है तो उस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, ठीक है। तो अगर स्पीड में रखना है तो फोर्स लगेगा ही लगेगा। बट इसके बाद आए एक साइंटिस्ट जिनका नाम था आपको गलीलियो। गलीलियो जी क्या कहते हैं? गलीलियो जी कहते हैं कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कोई चीज़ अगर सेम स्पीड से चल रही है, मान लो 20 किलोमीटर आवर से, वो हमेशा किसी एक्सटर्नल फोर्स की हेल्प से चलेगी। उस टाइम में एक्सटर्नल फोर्स ज़ीरो भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है हमेशा लगाए और वो चीज़ चलती भी रहे। तो इसे विद एग्जांपल समझ लेते हैं। गलीलियो को समझते हैं इस एग्जांपल के थ्रू। ये एक मूवी का सीन है तो ये आपको समझाएगा कुछ। देखिए ये क्या है कि ये जहाज़ का एक पीस है जैसा दिखाई दे रहा है, ये अलग हो चुका है और उस टाइम ये मोशन में था, अब ये मोशन में है तो इसके साथ ये पर्सन भी मोशन में है, ठीक है, जैसे जो दिखाई दे रहा है एस्ट्रोनॉट। तो ये उस मोशन में है तो एस्ट्रोनॉट क्या करेगा, अब अपने आप को खोल लेता है। मान लीजिए देखिए, तो जैसे कि कोई हाथ पे बॉल रखी हुई थी, तुमने हाथ को स्पीड में लेकर आए और फिर बॉल को छोड़ दो, तो बॉल कहाँ जाती है? ऊपर। तो सेम वही कंडीशन है, तो ये छोड़ दिया। अब ये आदमी इसी स्पीड से, सेम स्पीड में आ चुका था, मान लो 20 किलोमीटर में, तो हमेशा 20 किलोमीटर से ही चल, ये स्पेस में हमेशा सेम स्पीड से फ्लो करता रहेगा। समझ रहे हैं ना आप? मतलब ये हमेशा 20 किलोमीटर को बैलेंस रखेगा, जबकि इसके ऊपर जो एक्सटर्नल फोर्स है वो कितना हो जाएगा? ज़ीरो। फिर भी ये चलता रहेगा। जैसे कि आपने मंगल मंगल मूवी भी देखी है, मार्स मूवी जो देखी है, मिशन मंगल, उसमें जो अर्थ है उसके सराउंडिंग में वो घूमता है, एक बार जेट लेता है फिर गोल घूम के आ जाता है पूरा, एक बार जेट लेता है फिर गोल घूम के आ जाता है। तो इसका मतलब ये था कि एक्सटर्नल फोर्स ज़ीरो होने के कारण भी वो गोल चलता रहा। तो यहाँ गलीलियो जी ने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया। यहाँ पर गलीलियो ने कुछ एग्जाम्पल दिए, वो थोड़े से टिपिकल हो सकते हैं आपके लिए समझने के लिए, बट ये हमारे सिलेबस में पार्ट नहीं होते हुए मैं आगे बढ़ रहा हूँ। बस उन्होंने यही समझाया था कि अगर कोई फ्रैक्शनल लेस सरफेस लोगे तो अगर एक सेम हाइट से बॉल को भेजोगे तो सेम हाइट पे पहुँच जाएगी। एक एग्जांपल दूसरे एग्जांपल में समझाया था कि यहाँ कुछ हाइट है, यहाँ हाइट तो हमने बढ़ा वही रखी है, बट हमने थोड़ा झुका दिया है, इसका एंगल और इसका एंगल थोड़ा बढ़ा दिया है, तो क्या होगा, तो बॉल जब भी सेम हाइट पे पहुँच जाएगी। अब ये एक एग्जांपल उन्होंने दिखाया कि बॉल को ऐसे छोड़ दो, एक बार यहाँ लाके छोड़ दो, जैसे सैटेलाइट वाला इंसान घूम रहा, सेट उसके पीस से घूम रहा था, वो टूट गया, फिर वो छूट गया, तो वो चलता रहेगा हमेशा स्पेस में। तो वही इस बॉल के लिए कह रहे हैं कि ये चलती रहेगी।
बट ऐसा नहीं है बॉल नहीं चल पाएगी, पर स्पेस का इंसान चल सकता है। तो आई होप मेरे को समझे होंगे आप लोग। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, एक जो बॉडी होती है अगर वो किसी सर्टेन स्पीड में आ जाए एक स्ट्रेट पाथ में, तो वो हमेशा चलती रहेगी सेम स्पीड से सेम स्ट्रेट पाथ में in the absence of external force. तो वही बात मैंने भी वीडियो से दिखाई, यहाँ से सारा कुछ क्लियर गया। तो आपको गलीलियो की बात ये याद रखनी चाहिए, फाइनल पेपर्स में आपके काम आ सकती है, नीट में, एन आई आई टी में, ऐसे सभी एग्जाम्स में ऐसे ही आपको एरिस्टोटल की बात को याद रखना है। अब आता है इनर्शिया। तो इनर्शिया गलीलियो के थ्रू एक बना हुआ कॉन्सेप्ट है, या फिर मैं कहूँ इसके बाद आए थर्ड साइंटिस्ट न्यूटन जी। तो न्यूटन जी जब आए तो उन्होंने गलीलियो और एरिस्टोटल को स्टडी किया। उन्होंने कहा कि यार इतने सारे वर्ड्स तुम्हें कंफ्यूज कर रहे हैं, तो मैं एक नया वर्ड बनाता हूँ, क्या है वो, आपको उसे कहा गया इनर्शिया, ठीक है। और इनर्शिया का दूसरा नाम है न्यूटन का फर्स्ट लॉ, ठीक है। तो न्यूटन के फर्स्ट लॉ से इसकी डेफिनेशन याद करते हैं, वो ईजी है, ये वाली भी ईजी है, समझ में आनी चाहिए। जैसे कि क्या कह रहा है, किसी भी बॉडी की, किसी भी मटेरियल की अपनी खुद की एक प्रॉपर्टी होती है जिसके कारण वो अपने can not change it self, मतलब खुद को नहीं चेंज कर पाता। आ, अगर रुका हुआ है तो रेस्ट, मतलब रुका हुआ है तो रेस्ट में, अगर चल रहा था तो चलते हुए किसी भी स्ट्रेट पाथ में, समझ रहे हैं ना। मान लो कोई बोतल है, आपने रख दी किसी टेबल के ऊपर, तो वहीं रखी रहेगी ना, वो अपने आप को चेंज कर पाएगी। तो इनर्शिया उसकी प्रॉपर्टी कहलाई जाएगी और ये बॉडी इस टाइम रेस्ट में कही जाएगी। ऐसे वो सैटेलाइट वाला इंसान एरिस्टोटल जो एरिन आपका साइंटिस्ट था, वो घूम गया था स्पेस में, वो ऐसी स्पीड से हमेशा घूमता हुआ आगे चला जाता। क्यों? क्योंकि वो किस में था, मोशन में, और वो मोशन में था स्ट्रेट लाइन में, और वो अपनी मोशन की डायरेक्शन चेंज नहीं कर पाता। तो या तो यहाँ से याद कर लो, यहाँ फिर इसे याद करिए आप न्यूटन के फर्स्ट लॉ से। तो न्यूटन के फर्स्ट लॉ कहता है every body continuous in the state of the rest और uniform motion in the straight line unless it is compelled by some external force to change the state. तो मतलब कह रहा है कि बॉडी मोशन है तो मोशन में रहेगी, रुकी है तो रुकी रहेगी, जब तक उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगता है, ठीक है। तो यहाँ कंपेल्ड का मतलब क्या है, अप्लाई करना एक्सटर्नल फोर्स को, या अप्लाई कह दीजिए या फिर कह दीजिए एक प्रकार से लगाना। तो I hope Newton first law की डेफिनेशन वही है जो इनर्शिया की डेफिनेशन है, दोनों सेम है, मत समझिए अलग, ठीक है। तो आगे देखते हैं, आगे इसमें तीन पार्ट होते हैं, एक इनर्शिया ऑफ रेस्ट होता है, एक इनर्शिया ऑफ मोशन होता है, और एक होता है आपका इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, ठीक है। तीन आपको याद करने हैं इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। तो तीनों की डेफिनेशन याद नहीं करनी, बस तीनों की डेफिनेशन भी सेम यही लिखी हुई है, जैसे कि आप देख पाएंगे कि किसी बॉडी की रिमेन रहने की पोजीशन रेस्ट में तो रेस्ट में ही रहने की एक प्रॉपर्टी होती है जिसको इनर्शिया ऑफ रेस्ट कहा जाता है। ठीक है, इसमें लिखा हुआ है जो बॉडी है वो मोशन, अगर बॉडी किस में है, स्टेट ऑफ मोशन में, तो हमेशा रिमेन रहेगी स्टेट ऑफ मोशन में। इस प्रॉपर्टी को कहेंगे आप इनर्शिया ऑफ मोशन। ठीक है, और यहाँ जैसे कि ये वाला एग्जांपल है, जैसे कि अर्थ के चारों तरफ सैटेलाइट गोल घूम-, घूमता रहता है, तो इसमें क्या कह रहा है, इनएबिलिटी होती है किसी बॉडी में, अपने आप खुद हो जाती है कि वो डायरेक्शन इटसेल्फ चेंज कर सकती है। तो जब सैटेलाइट का मैं एग्जांपल बता रहा हूँ तो सैटेलाइट गोल खुद घूमता रहता है। जैसे मिशन मंगल में देखा होगा आप लोगों ने कि वहाँ एक जर्क देते थे, उसके बाद वो खुद चक्कर लगा के आता था, खुद अपने आप चलता भी रहता था और डायरेक्शन भी चेंज करता था। और एक्सटर्नल फोर्स उस टाइम कितना कहलाया जाता था, जीरो। तो I hope मेरी बातों से आप एग्री हुए होंगे। अब ये है कि, आ, आपके पास मतलब आपको इनर्शिया की डेफिनेशन याद करनी है, फोर्स की डेफिनेशन याद करनी है, एरिस्टोटल की डेफिनेशन याद करनी है, गैलीलियो की डेफिनेशन याद करनी है, और इनर्शिया के टाइप याद रखने हैं। कितने टाइप है, तीन टाइप है। रेस्ट रुका हुआ, second inertia of motion, inertia of rest, inertia of motion, और थर्ड है आपका इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। ठीक है, तो ये तीनों याद आपको करने हैं। अब आती है मास की प्रॉपर्टी। तो मास सॉरी इनर्शिया को मेज़र कैसे करें? जैसे मैं कहूँ, अ, एक ट्रेन है और एक तरफ कार है, तो किसकी इनर्शिया ज़्यादा होगी? तो मैं सीधा सीधा बताऊंगा, जिसका मास ज़्यादा होगा उसकी इनर्शिया भी ज़्यादा होगी। Mass is equal to inertia. But ये स्ट्रेट लाइन मोशन में ही समझे आप, जैसे कोई रोटेशन पे आएगी तो इन चीज़ों को हम भूल जाएंगे, इनर्शिया को तरीके से कैलकुलेट किया जाएगा। तो आपको क्लियर हुआ कि इनर्शिया एक कैलकुलेशन है किसकी, मास की। ठीक है, मास पे भी ये प्रॉपर्टी, अगर रुका है तो रुका रहेगा, चल रहा है तो चलता रहेगा, और किसी डायरेक्शन को चेंज कर रहा है तो डायरेक्शन को भी चेंज करता रहेगा। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन हो गया, फोर्स हो गया आपके पास, इनर्शिया हो गया आपके पास, एरिस्टोटल हो गया आपके पास, गैलीलियो हो गया। अब बात करते हैं मोमेंटम की। तो मोमेंटम का कॉन्सेप्ट है, जैसे कि आप लोगों के पास मोमेंट क्या होती है, तो जैसे मोमेंट का पहला फॉर्मूला याद कर लिया आपने, ये है पी मतलब मोमेंटम, एम मतलब मास, वी मतलब वेलोसिटी। तो आपको मोमेंटम का नाइन्थ में भी याद किया था, momentum formula mass into velocity. तो मोमेंटम क्या होगी, this is the product of mass with respect to velocity. तो यहाँ लिख दिया है it is equal to the product of the mass and velocity. Sir इतना लिख दें, हाँ बहुत है। जैसे मोमेंटम क्या लिखा जाएगा, momentum is the body's quantity to motion by, मतलब इसको पहली लाइन को आप ना लिखते कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर सेकंड लाइन जरूर लिखनी है, ये जरूर लिखना होता है, ये सेकंड लाइन जरूर लिखनी होती है, फॉर्मूला आपको जरूरी लिखना है। इसके बाद आपको पता है वेक्-, वेलोसिटी वेक्टर है, मास स्केलर है, तो मास स्केलर वेलोसिटी अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो मोमेंटम भी क्या बनेगा, वेक्टर क्वांटिटी। तो मोमेंटम कैसी क्वांटिटी आप लिख लेंगे, vector quantity. Is it clear? Okay. अब यहाँ पर तीन, अ, यहाँ ये यूनिट कितनी हो जाएगी इसकी, KG metre per second, KG mass की और वी मीटर पर सेकंड। इसकी डायमेंशन क्या हो जाएगी ये। तो मोमेंटम में आपको क्या याद रखना है, फॉर्मूले से आपको डेफिनेशन याद रखनी है, फॉर्मूला याद रखना है, डेफिनेशन याद रखनी है, स्केलर क्वांटिटी नहीं वेक्टर क्वांटिटी ये याद रखना है, और फिर इसकी यूनिट और यूनिट प्लस डायमेंशन आपको याद रखनी है, ठीक है। अब आते हैं तीन ग्राफ आपको याद रखने हैं, ठीक है। ये तीन ग्राफ याद रखने, कैसे याद रखेंगे सर हम? देखिए बहुत सिंपल है तीनों ग्राफ। आ, जैसे ये ग्राफ किस किस के बीच में बना है, एम और V, P is equal to M V है, है नहीं है। अगर P को आ, आप V से कंपेयर करो तो ये प्रोपोर्शनल है। अब प्रोपोर्शनल का ग्राफ कैसा बनता है वो आपको पहले क्लासेस में करा दिया है कि प्रोपोर्शनल का ग्राफ बिना सोचे समझे आप क्या करोगे, जहाँ एक तरफ P लिख दोगे एक तरफ V और डायरेक्ट बीच में से बनाओगे। इज it clear? अब देखिए P is equal to क्या है, एम वी। अब इस वाले ग्राफ में P है और M है, तो P directly proportional to M हुआ, मतलब सर जो सामने होती हैं चीज़ें उसको इक्वल साइन से प्रोपोर्शनल साइन में कन्वर्ट कर देते हैं और दोनों को सामने कहने लगते हैं। और उनका ग्राफ कैसे बनता है, बीच में से स्टेट, मतलब एक तरफ P लिख दिया एक तरफ M लिख दिया और V को स्टेट कह के कांस्टेंट बता दिया। इज it clear? अब थर्ड वाला ग्राफ है V और M का, तो P is equal to कितना है, एम वी, और अगर मैं बात करूँ V is equal to कितना होगा तो P by M होगा, नहीं होगा? होगा ना। तो अब इसका क्या मतलब है, तो इसका मतलब है V inversely proportional to one by M. तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल कहा जाता है कि वन बाय एम में अगर चीज़ें दिखाई जाए, मतलब ये क्रॉस में दिखा रहे हैं तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। ये क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। इसका ग्राफ कैसा होता है, तो बिना सोचे समझे आपने ये कर्व बना दिया। इज it clear? तो तीनों ग्राफ आपको याद होने चाहिए कि मोमेंटम और वेलोसिटी का ग्राफ क्या होगा जब मास कांस्टेंट है, मोमेंटम और मास का ग्राफ क्या होगा जब वेलोसिटी कांस्टेंट है। मोमेंटम कांस्टेंट है तो बताइए ग्राफ वेलोसिटी और मास का कैसा होगा। तो I hope ये आपका होमवर्क क्लियर हो गया। आपको बाकी कुछ याद नहीं करना, आपको ये बाकी सारा कुछ समझाने के लिए इसे आप स्किप कर सकते हैं। इज it clear? अब बात करते हैं आगे। न्यूटन के तीन लॉज आपको याद रखने हैं। फर्स्ट लॉ कहता है अगर कोई बॉडी रुकी हुई है तो रुकी रहेगी और चल रही है तो चलती रहेगी, किसकी एब्सेंस में, एक्सटर्नल फोर्स की एब्सेंस में। तो ये आपको मैंने अभी इनर्शिया में भी याद कराया, फर्स्ट लॉ में भी याद कराया, सेम है मतलब, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, सेम है, ठीक है जी, ओके, याद हो गया सर। अब सेकंड लॉ को कैसे याद करें, तो सेकंड लॉ आपको याद कराता है F is equal to D P upon D T. Sir ये D P upon D T का नाम क्या है, देखिए पी का नाम मोमेंटम है और डी मतलब चेंज, तो कह रहा है कि चेंज हो रहा मोमेंटम और डी टी का मतलब है टाइम चेंज हो रहा है, तो इसे कहते हैं रेट ऑफ चेंज। याद लिखें, इसे लिख लें, रेट ऑफ चेंज। किसका rate of change, momentum, P मतलब मोमेंटम का, तो ये rate of change of momentum है, मतलब ये rate of change of momentum है। तो इसका मतलब क्या है, force is directly proportional to the rate of change of momentum. Okay, याद हुआ, आपने फॉर्मूला याद किया, हाँ बहुत बढ़िया, याद हो गया। तो यही है आपकी डेफिनेशन सेकंड लॉ की, देख लीजिए मैं दिखा देता हूँ। तो कह रहा है the rate of change of linear momentum of the body is directly proportional to the applied force. Okay, याद हो गया।
और the change take place in the direction of applied force. Is it clear? तो मोमेंटम की जहाँ डायरेक्शन होगी फोर्स की भी डायरेक्शन उसी में होगी। ये यहाँ पर आपने पूरा सीख लिया है। तो आई होप, uh, फर्स्ट लॉ आपने इनर्शिया से हेल्प से याद कर लिया। सेकंड लॉ आपने इस वाले फॉर्मूले को याद किया, D P upon D T, इससे आपने याद कर लिया है। बात करते हैं थर्ड लॉ को लेकर। तो थर्ड लॉ क्या कहता है? Every action have equal and opposite reaction, मतलब action is equal to minus reaction. ठीक है, माइनस का मतलब क्या है? अपोजिट। इज इट क्लियर? ये फॉर्मूला आप याद रखेंगे। और यहाँ इसके साथ साथ एक फॉर्मूला और लिखेंगे, F one two is equal to minus of two one. One two का मतलब है वन ने फोर्स लगाया टू के ऊपर, और टू वन का फोर्स मतलब है टू ने फोर्स लगाया वन के ऊपर, बट माइनस का मतलब है अपोजिट डायरेक्शंस। जैसे कि, जैसे कि देखिए यहाँ एक फोर्स लग रहा है हॉर्स का, तो हॉर्स ने फोर्स लगाया किसके ऊपर? कार्ट के ऊपर। हॉर्स ने फोर्स लगाया कार्ट के ऊपर। तो यहाँ ये एरो दिखा रहा है कि भाई साहब कार्ट ने भी किसके ऊपर फोर्स लगाया है? हॉर्स के ऊपर। तो सी एच का मतलब है कार्ट ने फोर्स लगाया हॉर्स के ऊपर, और एच सी का मतलब हो गया यहाँ हॉर्स ने फोर्स लगाया कार्ट के ऊपर। ठीक है ना, तो ये तो हॉर्स का फोर्स था, ये फ्रैक्शन फोर्स था इधर की तरफ। ठीक है, तो आई होप क्लियर हुआ होगा। तो इसे कैसे लिख सकते हैं? F C H is equal to minus of F H C. C H का मतलब कार्ट ने हॉर्स के ऊपर फोर्स लगाया और हॉर्स ने कार्ट के ऊपर फोर्स लगाया। तो न्यूटन थर्ड लॉ आपको क्लियर हुआ। हर जगह होता है जहाँ भी आप लोग खड़े होंगे। जैसे आप मान लीजिए कहीं खड़े हैं तो खड़े वक्त क्या होगा कि आपका वेट नीचे की तरफ होगा और आपके ऊपर अर्थ एक नॉर्मल ऊपर की तरफ लगाएगी। नहीं समझ में आया तो मैं बता दूं, एक फोर्स आप लगाओगे किसके ऊपर? अर्थ के ऊपर। तो आपका मैंने वन से अर्थ कह दिया, वन ई मतलब वन ने, मतलब ये ऑब्जेक्ट वन है, वन ने अर्थ पे लगाया, और फिर क्या करेगी? अर्थ भी किसके ऊपर फोर्स लगाएगी? वन के ऊपर, मतलब ऑब्जेक्ट के ऊपर। तो आई होप यहाँ तक आप लोग क्लियर हैं, आपको ये समझ में आया होगा। तो न्यूटन के आपको तीनों लॉ आपको याद करा दिए गए हैं। पहला लॉ लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहा जाता है। Second law F directly proportional D P upon D T से आप याद करेंगे। थर्ड लॉ के लिए आप क्या क्या याद रखेंगे? F one two is equal to minus of two one, या फिर action is equal to minus of reaction. ठीक है, तो आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको तीन लॉस। अब बात करते हैं फर्स्ट लॉ के एग्जाम्पल्स की। आपसे कुछ एग्जाम्पल्स पूछे जाएंगे, ठीक है। आ, ये इन्हें हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, डिस्कशन ऑफ ये थोड़ा सा डीप चला जाएगा, आप एक बार पढ़ लीजिए अगर आप समझना चाहते हैं। सभी चीज़ें आपको यहाँ तक करा दी गई हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ है एक क्वेश्चन बहुत important, why is Newton law of motion is called law of inertia. तो इसका सीधा सा बात है कि भाई this inability of the body to change the state of rest or uniform motion along the straight line is called inertia. And the first law is definition and inertia has the Same definition. So we can say that inertia law is also Newton first law. Is it clear? अब आपको कुछ क्वेश्चनों के जवाब देने होते हैं, जैसे कि भाई कुछ क्वेश्चन हैं आपके पास आएंगे इनर्शिया के, ये तो हो गए, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस आएंगे, जैसे क्वेश्चन आएगा, मानिए कैसा क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन लिखा होगा, question when a horse suddenly start the running rider fall backward why, ये क्वेश्चन होगा, black lines dot question mark why. तो इसमें आप आंसर क्या लिखेंगे, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन होगा, ये ब्लैक लाइन पूरा और लास्ट में लिखा होगा वाई, तो आपको आंसर देना होगा। ऐसे ये क्वेश्चन होगा, पूरी ब्लैक लाइन और लास्ट में लिखा होगा वाई, ऐसे ही सारी चीज़ें। अब देखिए ध्यान से देखिए, when a horse suddenly start, तो इसका मतलब चीज़ रुकी हुई थी ना, सडनली स्टार्ट हुई, तो इसका मतलब इसका आंसर है इनर्शिया ऑफ रेस्ट। मतलब इनर्शिया से मैंने इसका आंसर बनाया, तो वाई का मैं बनाऊंगा कैसे आंसर, तो पहले पूरी ब्लैक लाइन में एज it is लिख दूंगा, फिर वाई की जगह क्या लिख दूंगा, because inertia of rest, inertia of rest. I hope clear है। तो ये आंसर था। अब ऐसे ही इसको लिखता, पूरी ब्लैक लाइन को एज it is लिखता, लास्ट में लिख देता because inertia of rest, क्योंकि इसमें भी चीज़ें किसको बता रही हैं, चीज़ें रुकी हुई हैं। ऐसे ये बता रहा है when we shake the branch of the tree the fruit and dry leaves fall down, क्योंकि पहले वो रुके हुए थे, दिख रहा है खुद ही चीज़ पता चल रही है। पहली कंडीशन कैसी है, रेस्ट वाली। तो इन सभी के क्या आंसर लिखे जाएंगे, इनर्शिया ऑफ रेस्ट। ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे मोशन पे। मोशन पे कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा सर, सेम क्वेश्चन पैटर्न होगा बच्चों कि एक पूरी ब्लैक लाइन लिख दी जाएगी और पूछा जाएगा वाई। जैसे कि when a horse running fast suddenly stop, घोड़ा चल रहा था और एकदम रोक दिया गया, तो ऐसा क्या हुआ, राइडर आगे की तरफ चला गया, क्यों? तो आप फिर क्या आंसर लिखोगे, बिकॉज इनर्शिया ऑफ मोशन। इस बार मोशन डाला है, क्यों? क्योंकि इस बार किसको दिखा रहा है वो, देखो हॉर्स चल रहा था फिर रुक गया, तो इसलिए inertia of motion. Is it clear? तो तीन तरह की चीज़ें होती हैं, रुकी होती हैं, चलती रहती हैं, या फिर किसी डायरेक्शन में पर्टिकुलर में चलती रहती हैं। तो जो रुकी होती हैं उन उस पर आंसर आता है इनर्शिया ऑफ रेस्ट का, जो चल रही होती है उन पे इनर्शिया ऑफ मोशन का, और जो डायरेक्शन चेंज करे inertia of direction. Is it clear? तो ऐसे सभी के आंसर लिखेंगे। ऐसे ही हम लिखते हैं इसका आंसर। इसका आंसर कैसे लिखेंगे, इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन का क्वेश्चन है, पूरा क्वेश्चन लिखा होगा, this sparks coming from the grinder stone fly off tangentially to rim the rotating stone. तो कह रहा है कि मान लो कि ऐसे कोई ग्राइंडर चल रहा है और एकदम वो टूट जाए तो ग्राइंडर ऐसे गोल घूम जाता है निकलते वक्त, तो ये गोल क्यों घूमा? तो ये इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन है, मतलब इस बॉडी में जब गोल घूम रही थी तो गोल घूमने से इसकी गोल घूमने की आदत बन गई, और जैसे ये छूटी टूट कर टूट कर तो ये गोल सा घूम गई। क्यों? क्योंकि ये पहले भी गोल घूम रही थी, अब भी ये गोल डायरेक्शन में घूमेगी, क्योंकि आपको बताया अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो चीज़ सेम कंडीशन में चलेगी।
तो आई होप आपको समझ में आया होगा। तो इन क्वेश्चनों के आंसर बहुत सिंपल है, जैसे कि when a wheel moves the mud sticks to its wheel and flying in tangentially. कह रहा है कि जब गाड़ी मान लो चल रही है, उससे टायर से मिट्टी चुपक गई, चुपक गई जी, तो क्या होता है कि मिट्टी ऐसे गोल सा घूम के छूटती है, ऐसे गोल गोल घूम के गिरती है। तो गोल गोल घूम के क्यों गिर रही है? तो वेरी गुड, क्या क्योंकि इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन के कारण उसमें क्या आ गई थी, एक मोशन आ गई थी डायरेक्शन वाली, उन्होंने डायरेक्शन की ले ली। तो आई होप आप बच्चों इन क्वेश्चनों को आंसर दे पाओगे। When a dog chase a horse and the horse run along the zigzag path, कहता है कि जब कुत्ता एक, अ, किसी चीज़ को पकड़ रहा हो तो उसको बाकी जो चीज़ें उसके पीछे लगी होंगी वो भी कैसे चल रही होंगी, जिग जैग। तो ये डायरेक्शन कैसे चेंज कर पा रही हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी एक डायरेक्शन चेंज में आ चुकी थी। तो ये आपको वाई लिखने के क्वेश्चनों के आंसर आगे होंगे। जैसे ये पेज नंबर है आपका, पेज नंबर है, क्वेश्चन है आपके पास, और भी बहुत सारे क्वेश्चन होंगे पेज ही से। पेज नंबर 62 पे क्वेश्चन है, फिर ठीक है, पेज नंबर 62 पे क्वेश्चन है, फिफ्थ क्वेश्चन। तो इसमें क्या लिखा हुआ मैं यहाँ बोल देता हूँ, आप अपनी बुक्स में से पढ़ लेना। तो यहाँ लिखा है why do the passenger fall backward direction when the bus suddenly start moving from the rest position. तो बस कहाँ से स्टार्ट हुई बच्चों, रेस्ट से। तो इसका आंसर क्या आना चाहिए, तो इसमें जैसे आप लिखोगे the passenger fall backward in the direction when bus suddenly move from the rest because, बताइए, inertia of rest, very good, क्योंकि बस पहले रुकी हुई थी। तो ऐसे क्वेश्चन है जिनको मैं बात कर रहा था आपसे। तो जैसे यहाँ आ गया why passenger forward, thrown forward, तो मतलब आगे की तरफ गिर जाता है, तो इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन। सर बाकी नहीं लिखना, इसमें तो बहुत कुछ लिख रखा है। नहीं बेटा, बाकी आप पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, बट आपको आंसर में इतना ही लिखना होता है, ठीक है। अ, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। ऐसे एक मैन है jumping on the moving train fall when head forward, मतलब कह रहा है कि जैसे वो आगे की तरफ रोकता है तो कूदता हुआ इंसान एकदम आगे की तरफ गिर जाता है। तो ये सभी के आंसर आपको पता है इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन का कहला जाएगा। ऐसी एथलीट के ब्लेड के बारे में बात करी है। तो आई होप मेरी ये आंसर समझ में आ गए होंगे। आपको बस ये बताना है कि ये किस इनर्शिया के कारण हो रहे हैं। तो आज का होमवर्क में क्या क्या हो गया हमारा, हमने फोर्स किया है, ठीक है, फोर्स का डेफिनेशन, यूनिट आप खुद करेंगे, यूनिट, डायमेंशन और क्वांटिटी, क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। फोर्स का फॉर्मूला, फॉर्मूला मैंने एक याद कर लिया है, D P upon D T वाला, और एक एम ए वाला तो आपको याद ही होगा, न्यूटन सेकंड लॉ में याद किया ये फॉर्मूला, ठीक है। तो फोर्स का क्लियर हो गया। फिर आपने पढ़ा एरिस्टोटल को, एरिस्टोटल की डेफिनेशन, गैलीलियो की डेफिनेशन, फिर आपको इनर्शिया की डेफिनेशन, इनर्शिया के टाइप्स, तीन टाइप है, डायरेक्शन का, रेस्ट का, मोशन का। फिर वाई वाले क्वेश्चनों के आंसर, ठीक है, आपको आइडेंटिफाई करना है क्वेश्चनों को पढ़ पढ़ के कि भाई इसमें इनर्शिया डायरेक्शन लगना चाहिए, इसमें डायरेक्शन जो भी लगना चाहिए, ठीक है। तो इसके बाद आपके पास आया न्यूटन के थ्री लॉस। न्यूटन के कितने लॉ? Three laws. First law को तरीका याद करने को बताया, फर्स्ट लॉ को इनर्शिया ऑफ लॉ भी कहा जाता है, वो भी मैंने बताया। दूसरा आपको मैंने समझाया, ठीक है, तो कैसे दूसरे लॉ को याद करोगे, D P upon D T. ऐसे मैंने थर्ड को आपको कराया, क्या था, F one two is equal to minus of two one, action minus of reaction. तो ये सभी आपको याद करने हैं। अब नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कल। आज के लिए इतना ही काफ़ी। थैंक यू, धन्यवाद।